Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Uttar Pradesh में हुए एमएलसी के चुनाव के नतीजे मंगलवार को घोषित कर दिए गए। ये तो उत्तर प्रदेश में कई दिग्गज इस चुनावी मैदान में थे, उनकी प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी हुई थी। मगर राजनीतिक गलियारे से लेकर आम लोगों की अगर निगाहें जिस सीट पर टिकी हुई थी तो वह वाराणसी चंदौली भदोही सीट थी। यहाँ से निर्दलीय प्रत्याशी annapurna singh ने जबरदस्त तरीके की जीत हासिल की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI की गढ़ में निर्दलीय प्रत्याशी annapurna singh ने BJP के प्रत्याशी डॉक्टर सुदामा पटेल को करारी शिकस्त दी है। आइए जानते हैं कि कौन है annapurna singh, जिन्होंने वाराणसी चंदौली भदोही सीट पर भारी मतों से जीत हासिल की है। कौन है annapurna singh? बता दें कि annapurna singh जेल में बंद बाहुबली नेता ब्रजेश सिंह की पत्नी है, जिन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में वाराणसी भदोही चंदौली सीट पर एमएलसी का चुनाव लड़ा था। इस सीट से एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी ने सुदामा पटेल को अपना प्रत्याशी बनाया था, तो वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी से उमेश यादव को चुनावी मैदान में उतारा गया था। annapurna singh को इस चुनाव में कुल 4234 वोट मिले हैं, जबकि समाजवादी पार्टी के उमेश यादव को महज 345 वोट मिले हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी यहां पर तीसरे स्थान पर रही और पार्टी के प्रत्याशी डॉक्टर सुदामा पटेल महज 170 वोट ही हासिल कर पाए हैं। बात करें तो annapurna singh का जन्म गाजीपुर स्थित जमानिया कोतवाली क्षेत्र के बरीन गांव में हुआ था। इनकी शिक्षा जमानिया के हिंदू इंटर कॉलेज से हुई थी। दो भाई और तीन बहनों में annapurna singh सबसे छोटी हैं। इनकी शादी 90 के दशक में ब्रजेश सिंह से हुई थी। annapurna singh ने 2010 में भी बहुजन समाज पार्टी के टिकट से एमएलसी का चुनाव लड़ा था और जीत हासिल की थी। इसके बाद साल 2016 में इनके पति ब्रजेश सिंह ने चुनाव लड़ा था और उन्होंने भी इस सीट पर जीत हासिल की थी। एक बार फिर annapurna singh ने चुनाव लड़ा और भारी मतों से जीत दर्ज की है। दरअसल वाराणसी चंदौली भदोही सीट पर ब्रजेश सिंह के परिवार का ही दबदबा रहा है। इससे पहले ब्रजेश सिंह के बड़े भाई उदयनाथ सिंह भी एमएलसी रह चुके हैं। वर्तमान समय में annapurna singh के भतीजे सुशील सिंह चंदौली के सैदराज विधानसभा सीट से BJP के विधायक हैं। सुशील सिंह की पहचान BJP के कद्दावर नेता के रूप में होती है। शायद यही वजह है कि वाराणसी चंदौली भदोही सीट से BJP के प्रत्याशी सुदामा पटेल लगातार इस बात का आरोप लगा रहे थे कि BJP के ही कुछ लोग उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.